यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ तो बारा साल तक की बच्ची से रेब के दोशों को मौत की सजा देने के प्रस्ताओ को किंदरी कैबिनेट की मन्जूरी मिल चुकी है शनिवार को परधानमंतरी हवास पर किंदरी कैबिनेट की बैटक में ये बड़ा फैसला लिया गया है और अब सरकार इसके लिए अध्याधेश भी लाएगी कैबिनेट की बैटक में प्रोटेक्शन आफ चिल्डरन फ्रों सेक्श्वल अफैंस यानि की पॉक्स्टो एक्ट में संशोधन को मन्जूरी मिलने से बारा साल से कम की उमर की बच्चियों से रेब के दोश्यों को मौत की सज़ा दिये जाने का प्राधान होगा और जम्मू के कट्वा और उत्तरपदेश के एटा में नाबालिक बच्चियों के साथ रेब की घटनाओं ने देश को जगजूर कर पहले रख दिया था और इसके बाद ही सरकार ने नमालिक बच्चों से रेप करने वालों के लिए कड़ी सज़ा का प्राद्धान करने का ये फैसला लिया है। इससे पहले आपको बता दी कि महिला और बाल विकास मंतरी मेंका गांधी ने भी ये कहा था कि वो कठुआ और हाल ही में जितनी भी घटनाय हुई है बालादकार की उनको लेकर काफी धुखी हैं और उनका मंतराले बहुत जल्द ही पॉक्सो एक्ट में संचोधन का प्रस्टा केबिनेट के सामने पेश करेगा